हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका cuet Hindi Medium पर। मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। आशा करता हूं आप लोग स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और अपनी अपनी पढ़ाई में लगे होंगे। एक बहुत सारा सवाल, मतलब बार बार बच्चों के मेल भी आ रहे हैं और आप लोगों का ये सवाल भी आ रहा है कि सर अगर हम रेगुलर स्टूडेंट हैं, मतलब अभी हमने बारहवीं स्टार्ट करी है, बारहवीं चल रही है और CUET की परीक्षा 2024 में देनी है, तो हमारी पढ़ाई का तरीका क्या होना चाहिए? और कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने इस साल ड्रॉप लिया है, एडमिशन नहीं मिलने के कारण या मनपसंद विश्वविद्यालय नहीं मिलने के कारण आपने ये सोचा कि मैं इस साल रुक जाता हूं और फिर CUET की परीक्षा देके अगले साल कहीं ना कहीं एडमिशन लेने की कोशिश करूंगा। तो अब इन दोनों के अप्रोच में, पढ़ाई के तरीकों में क्या अंतर होगा, इस पर एक छोटा सा डिस्कशन के लिए मैं आज आपके सामने आया हूं। बहुत बड़ी बड़ी और डिटेल बातें मैं आपको नहीं बताऊंगा, दो तीन महत्वपूर्ण बातें बताऊंगा जिसे आप पकड़ लीजिए और आपकी नैया अच्छे तरीके से पार हो जाएगी। ठीक है, तो आइए फटाफट से स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि भाई अगर ड्रॉपर वर्सेस रेगुलर का CUET 2024 के लिए क्या अप्रोच या क्या तरीका रहना चाहिए। अब देखिए बच्चों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Droppers की। मान लीजिए अगर आप ड्रॉपर हैं और आप लोगों ने क्या किया है, इस बार यह तय किया है कि भाई हम किसी विश्वविद्यालय में एडमिशन नहीं ले रहे हैं और हमें क्या करना है, हमें तैयारी करनी है। आप एक काम करिए कि नवंबर तक नवंबर तक अपने सिलेबस को पूरा रिवाइज कर जाइए। जाहिर सी बात है आपने बारह में इसको पढ़ा हुआ है, अब पढ़ने के लिए कुछ नहीं बचा है। लेकिन मैं फिर कहूंगा शुरू से स्टार्ट करो, अभी टाइम की कोई कमी नहीं है, और स्टार्ट करो एनसीईआरटी से। एनसीईआरटी से आप स्टार्ट करिए, एनसीईआरटी पढ़ के और आपने बाकी जो नोट्स बनाए हैं उन नोट्स को अच्छे से पढ़ लीजिए। सर मेरे पास कोई नोट्स नहीं है, सर कैसे गाइड मिलेगा, चलो उसका भी थोड़ा सा एक मैं आपको अभी लास्ट उपाय बताऊंगा। लेकिन तरीका यह है कि आप नवंबर तक जैसे पढ़ना चाहो सिलेबस को रिवाइज कर लो, और नवंबर से अप्रैल तक, क्योंकि मई में एग्जाम होंगे, नवंबर से अप्रैल तक आप केवल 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 प्रैक्टिस करो और कुछ नहीं। बार बार पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, बीस बार पढ़ लेने से कुछ नहीं होता है। सबसे इंपॉर्टेंट ये आपका बनता है कि आप क्या करो, एक बार सिलेबस को रिवाइज करके और पूरा एक साथ फिर प्रैक्टिस करना शुरू करो। प्रैक्टिस में आपको मॉक टेस्ट देने हैं, प्रैक्टिस में आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। सर वो कहां से मिलेगा, कैसे मिलेगा, अभी उसका उपाय भी बताएंगे। तो आपको क्या करना है, नवंबर तक सिलेबस को रिवाइज करना है, नवंबर से अप्रैल तक केवल प्रैक्टिस करना है। अब आते हैं रेगुलर बैचेस में, जो बच्चे रेगुलर हैं, जो इस बार बारहवीं में है, अब उनके सामने दो चुनौतियां हैं। एक तो उनको बारहवीं भी करनी है, दूसरा CUET भी करना है। आपको क्या करना है, आपको सिलेबस स्कूल के अकॉर्डिंग चलाते रहना है, लेकिन थोड़ा आगे रहना है। आगे ये रहना है कि लास्ट में जाके ऐसा ना हो, क्योंकि देखो बोर्ड और CUET में छह महीने का अंतर नहीं है, एक से डेढ़ महीने का बीच में एक महीने का मुश्किल से मौका मिलेगा। उस एक महीने में आप केवल अपना अपने आप को मांझ पाओगे, सोचो कि दोबारा CUET की पढ़ाई कर लें, वो पॉसिबल नहीं रहेगा। तो आप सिलेबस को पढ़ो, लेकिन थोड़ा डीप पढ़ो। डीप पढ़ने का मतलब यह है कि जैसे मान लीजिए आप कोई भी एक topic political science, geography, history कुछ भी पढ़ रहे हैं, तो उसमें आप ये सोचो कि मैं इसका लघु उत्तरी दीर्घ उत्तरी आएगा तो कैसे दूंगा, और CUET पर एमसीक्यू आएगा तो कैसे दूंगा। बोर्ड में भी कुछ एमसीक्यू आते हैं, तो दोनों के अप्रोच में क्या अंतर रहेंगे।
सर ये तो बहुत मुश्किल होता है समझना कैसे, तो उसका भी एक उपाय मैं आपको बताऊंगा। लेकिन तरीका, अप्रोच क्या है? अप्रोच ये होना चाहिए कि आप सिलेबस को चलाते रहो, सिलेबस के साथ साथ प्रैक्टिस करते रहो। प्रैक्टिस के लिए आप लास्ट में मत वेट करना कि लास्ट में करूंगा। तो आपको दो चीज करना पड़ेगा, आपको रीडिंग प्लस, एक तो रीडिंग करनी पड़ेगी, दूसरा रिवाइज। उसमें से आपको 20% टाइम रिवाइज के लिए और 20% टाइम किसके लिए, प्रैक्टिस के लिए देना पड़ेगा। ठीक है, प्रैक्टिस के लिए। तो अपना 60% टाइम रीडिंग पे दीजिए, 20% रिवीजन पे और 20% टाइम प्रैक्टिस पर दीजिए कम से कम। बाद में इसी 60 में से कम करके रिवीजन और प्रैक्टिस पे ज्यादा समय आपको देना है, लेकिन तीनों को एक साथ लेकर चलना है, यह ध्यान रखिएगा। तो ये अलग-अलग अप्रोच आपको रेगुलर स्टूडेंट के रूप में लेकर चलनी है। और रेगुलर स्टूडेंट्स ये ध्यान रखें कि आपको क्या करना है, आपको CUET और बोर्ड दोनों का अप्रोच एक साथ लेकर चलना है, थोड़ा-थोड़ा दोनों में अंतर है। तो ये एक बहुत बढ़िया तरीका हो सकता है। अब देखो, इसमें जाहिर सी बात है कि ऑल इंडिया लेवल का एग्जाम है, कंपटीशन भी है, साथ में बोर्ड्स भी हैं, और अप्रोच में जैसे ड्रॉपर ही है, उनको कोई ना कोई गलती रह गई होगी। तो एक अगर ऐसा प्लेटफॉर्म रहे जहां पर आपका बोर्ड भी तैयार करा दिया जाए, पढ़ाई भी करा दी जाए, रिवीजन भी करा दिया जाए, मॉक टेस्ट भी करा दिया जाए, सब कुछ करा दिया जाए, तो मेरे तरफ से ऑफर यह है कि आप संकल्प 2024 ज्वाइन कर लो। अड्डा 247 का ऐप डाउनलोड कर लीजिए और अड्डा 247 का ऐप डाउनलोड करके CUET Hindi Medium में CUET arts in Hindi medium करके संकल्प बैच ले लीजिएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी संकल्प बैच है। अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं तो Sankalp batch arts in Hindi या साइंस इन हिंदी दोनों अलग है, इसका डिस्क्रिप्शन डाला गया है, क्लिक करके ले सकते हैं। व्यू ऑफर्स में ये कोड डालिएगा Y768, इसके अलावा कोई कोड यूज मत करिएगा। इस कोड से आपको मैक्सिमम टू मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। फिर भी कोई डाउट आ रहा हो, कोर्स कैसे लेना है, क्या करना है, समझ नहीं आ रहा है, बस आप मुझे ईमेल कर दीजिए, मैं सारी की सारी चीजें आपको बता दूंगा। Avnish dot Tripathi at the rate Adda two four seven dot com, A V A N I S S dot T R I P A T H I at the rate Adda two four seven dot com. इस बैच में आपको पूरा सिलेबस भी कवर किया जाएगा, मल्टीपल टाइम आप रिवाइज भी कर पाएंगे, टेस्ट भी आप उस पर दे पाएंगे, प्रैक्टिस कराई जाएगी, और ऑल इंडिया लेवल का और दोनों के अप्रोच का, यानी बोर्ड और CUET दोनों के अप्रोच और क्वेश्चंस में क्या अंतर होते हैं, इस अंतर के साथ आप प्रैक्टिस करके अपनी तैयारी बेहतर कर सकते हैं। तो I hope कि ये सजेशंस आपको पसंद आए होंगे। इसको लाइक शेयर और सब जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, और किसी भी डाउट के लिए आप मुझे इस पर ईमेल कर सकते हैं। तो मिलते हैं स्टूडेंट्स अगली वीडियो में एक नए कन्वर्सेशन के साथ। तब तक बहुत ध्यान रखिए, टेक केयर, जय हिंद।